दोस्तों आपका स्वागत है त्रिसक्त एकेडमी में और आज हम डिसकस करेंगे चेप्टर 4 थियोरी ओफ सिंपल बेंडिंग का पार्ट 1 इन स्ट्रेंथ ओव मटिरियल यह हमारे लिए बिल्गुल ही नया चेप्टर है तो सबसे पहले आप जान लें कि बेंडिंग क्या होती है जब कृष्य है माले पास कोई ऐसे इस में कारण प्लाइय करते हैं जब भी किसी बैम में कोई अप्लाइय करते हैं इस इसे ही क्या कहते है बेंड़िंग कहलाती है लोड के काराण जब क्या होते हैं बेंड हो जाता है और उसे क्या कहते हैं इस चैपटे में सबसे पहले हम जानेंगे प्यार बेंडिंग क्या होती है या simple bending और important terms in theory of bending यानि important terms को जानेंगे जो theory of bending को जानने से पहले जरूरी है देखिए सबसे पहले हम जानते है pure bending के बारे में कि pure bending क्या है when a beam is loaded in such a manner that is subjected to constant bending movement यानि जब किसी भी beam को ऐसे हम loading दें कि उस वह स्रिफ constant bending movement करें there is no shear force उसमें shear force ना हो तो यह condition क्या क्या लाती है pure condition pure bending pure bending और simple bending इसे pure bending या simple bending कहेंगे जब भी किसी beam में सिर्फ movement act करता है यानि bending होती है ना कि उसमें shear force act करते हैं या पर आप देखिए यह pure bending का एक उधारन है मानि यह हमारे इसे इस परकार से मोड़ दें तो यह इस परकार से बैंड हो जाएगा कुछ इस परकार से है वहपास neutral layer neutral layer त堂प यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर हमारे पास घ्र एकेंग्टेंगूलर बीम है एक इसमें आप यह फॉर फॉर को हम कहते हैं longitudinal layers बहुत सकते है video लेर साँ उनको बोओ सकते हैं यह इमैजनेरी लेर सेंनारे पास longitudinal लेर साशे मुष भी इनहीं of centroid of beam ends is known as neutral error, देखिए जब हम beam को band कर दे, इस प्रकार से beam को हम band करेंगे, तो यहां पर आप देखिए beam कुछ इस प्रकार, इस सबसे पहले condition है, जब beam को हमने band किया, उसके बाद beam कुछ इस प्रकार से हो जाता है, second condition में, तो आप देखिए, जब beam में होती है beam के यह देखिए जो both end of beam यह दोनों जो end होते beam के उनके mid से pass out होती है तो यह layer कौन सी क्यालाती है neutral layer क्यालाती है in bending position of beam जब beam हमारा bend होता है तो जो neutral layer होती है वो divide करती है beam को tension और compression में या beam की जो उपर वाला जो area है यह जो layers है उनमें यह tension का force होगा यह जो lower होंगे उनमें compression का force होगा यानि यह जो layers है उनको बाट देती है tension force और compression force में अब आप देखिए कि जो neutral layer होता है उसमें कोई stress नहीं होता जो यह layer होती है ना इसमें tension होता है और ना इसमें compression होता इसमें कोई stress generate नहीं होता, इसमें कोई stress generate नहीं होता, अब आप देखिए second, जो हमारे पास है neutral axis, in any cross section of beam, यानि किसी भी cross section of beam, मानिए हमने यह से किसी beam को cut कर दिया, तो यह beam हमारे पास कुछ इस परकार से दिखाए देगा, यह देखिए, इस परकार से यह हमारे पास कोई cross section आ गया beam का, अब यदि हम इसके horizontal line को pass out कराएं, इसके centroid से, horizontal line को pass out कराएंगे, तो अब क्या होगा यहाँ पर हमारे पास, यही जो हमारे पास axis कहलाएगी, यही कहलाएगी हमारे पास neutral axis, in any cross section of beam, horizontal line, passing through centroid of section, यानि जो section हमने काटा है, या कट किया है, उसके अगर बीट से, center से कोई line pass out कराएं, horizontal line, तो line कहलाएगी हमारे पास neutral axis, इसको हम na से denote करते हैं, na से denote करते हैं, अब आप देखिए, radius of curvature, अब आप देखिए, third है, radius of curvature, in bending position of beam, यानि जब beam हमारा bend हो जाता है, मोड जाता है, तो जो neutral layer होती है, being bent and to form an arc of a circle, यहाँ पर देखिए, कि जब हमारा beam क्या तो जो इसकी जो neutral layer है, वो भी एक arc की तरह, इस परकार से bend हो जाएगी, इस परकार से arc बन जाएगी, किसी circle की, तो जो radius of beam, the radius of beam, यह जो radius जो हमारे पास बनेगी, the radius of beam in bend position, जो हमारा beam मोड़ेगा, तो जो radius बनेगी beam की, neutral layer से, वो क्या कहलाएगी, radius of curvature, यह हमारे पास क्या क्यालाएगी, radius of curvature क्यालाएगी, बहुत ही important है, radius of curvature, कि जब भी हम किसी beam को bend कर दें, तो जो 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 जाएगी, तो जो radius बनेगी, bend position में, उसे हम क्या कहेंगे, radius of curvature कहेंगे, अब आप fourth देखिए, bending stress in beam, यह भी एक important term है, simple bending की छोरी में, bending stress, the internal resistance offered due to bending, called bending stress, यह जब भी किसी beam में, यह देखिए है, यहाँ पर हमारे पास कोई beam है, और इसमें हम loading करते हैं, तो यह क्या हो जाता है, bend हो जाता है, पर हमें पता stress क्या होता है, जो उसको bend होने से रोके, bending stress क्या होगा, जो किसी भी beam को bend होने से रोके, वो क्या कहलाएगा, हमारे पास, bending stress स्ट्रेस कहते हैं अब आप देखिए यहां पर देखिए हमारे पास जब बेंड हो जाता है बेंडिंग मुमेंट के कारण क्या होता है जो अपर लेयर होती है न्यूटरल लेयर से जो अपर लेयर होती है क्या सा आते हैं लिए इनуска somos सिम्पली मोमें में हम बेंडिंग मुमेंट तो उसमें जो लोवर लेयर है वह कैसे आ Not के का नलीवर भी में जब क्यांती हैं इसका एक और फिक्षण होता है और हमारे पासद होता है यादि जब यह बैंड होता है तो जो इसकी अपर लेयर होती है वह कैसे हो जाती है इसकी जो अपर लेयर है वह आ जाती है टेंसन में और जो इसकी लोवर लेयर है वह आ जाती है कंप्रेशन में in case of cantilever beam due to bending movement यह आपको समझ गए simply supported beam के लिए और cantilever beam के लिए अब आप देखिए जो अपर लेयर है उनमें कैसा force लग रहा है इनमें tensile in case of simply supported beam इनमें compression का force लग रहा है अपर लेयर में तो यहाँ पर देखिए कौनसे stress generate हो रहा है यहाँ पर compressive stress क्या करेगा compress होने से रोकेगा तो यह in large होने की कोशिस करेगा और जो हमारे पास जो tension side है उसमें कैसा हमारे पास stress generate होगा tension stress भी आप हो सकते हैं या tensile stress आप इसे बहुत सकते हैं तो आप यहाँ पर देखिए इन दोनों stresses को ही हम क्या कहेंगे यह बीम में bending stress कहेंगे क्योंकि यह बीम में generate हो रहे हैं तो यह कौन से stress कहलाएंगे bending के करण bending stress अब आप देखिए फिफ्थ फिफ्थ आता है मारे पास बहुत important टर्म है moment of resistance moment of resistance यह इसका दूसरा नाम होता है maximum bending moment maximum bending moment moment of resistance balances applied bending moment जो moment of resistance होती है वही balance करती है इसे applied bending moment को applied bending moment को the moment of couple which resist the action of external bending moment इसकी दूसरी परिवासा है कि यह moment of couple है couple यानि जो दोनों तरफ से equal and opposite जो force कारे करें force कारे करें वह है moment of resistance यह विच रजिस्टेंस यह विच रजिस्टेंस दे एक्सेन ओफ एक्स्टरनल बेंडिंग मुमेंट यह यह बेंडिंग मुमेंट को होने से रोकता है तभी यह क्या करता है इसको सिंपल बेंडिंग आप इसे कह सकते है और important terms related to theory of simple बेंडिंग आज हमने डिसकस किया यदि आपको इस वीडियो से related कोई भी query हो तो आप तेरी सकते अकाडमी के comment section में comment कर सकते हैं और यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो please आप इसे like कर सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद